हाय एवरीवन, मेरा नाम विजय है और आप देख रहे हैं career moka. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि किस तरीके से आप एक doctor, स्पेशलिस्ट doctor और सुपर स्पेशलिस्ट doctor किस तरीके से बन सकते हैं। इन तीनों चीज़ों को मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि doctor बनने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। मतलब कि अगर आप एक doctor बनना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा। अगर आप एक doctor बनना चाहते हैं तो आपको जो है mbbs का course करना होता है। यह मेडिकल में मतलब doctor बनने का पहला स्टेप होता है। अगर आप एक doctor बनना चाहते हैं तो आपको mbbs का course करना होगा। अब सवाल ये आता है कि mbbs का course में आप कैसे एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन लेने के लिए आपको जो है 10वीं जब आप कर लेते हैं उसके बाद जब आप 12th में जाते हैं, मतलब जब आप 11th में एडमिशन लेते हैं उस टाइम पे आपको साइंस स्ट्रीम में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट का चुनाव करना होगा। जब आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सब्जेक्ट के साथ एडमिशन हो जाता है उसके बाद जो है आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी इन तीनों विषयों को अच्छे से पढ़ाई करना है, क्योंकि इसके बाद जो है आपको एंट्रेंस का एग्जाम देना होगा। अगर आपका 12th में इन तीनों विषय पे अच्छा कमांड रहेगा, मतलब अच्छी जानकारी आपके पास रहेगा, तो आपका जो है जो एंट्रेंस एग्जाम होगा उसमें अच्छा रैंक आएगा। तो आपको क्या करना है, जब भी आप 11th में हो उस टाइम पे आपको जो है सभी विषयों को, इन तीनों विषयों को बिल्कुल डिटेल में पढ़ना है। उसके बाद जो है आप 12th का बोर्ड एग्जाम देते हैं उस टाइम पे आपको एक फॉर्म भरना होता है जो कि नीट का होता है। नीट का फुल फॉर्म होता है national eligibility cum entrance test. यह टेस्ट जो है आपको देना होगा और इसमें आपको अच्छा रैंक लाना होगा। इस एंट्रेंस टेस्ट में आप जितना अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, मतलब जितना अच्छा आपका रैंक आता है उसी हिसाब से आपको जो है कॉलेज आपको मिलता है। सो आप जितना अच्छा तैयारी करेंगे आपको उतना अच्छा कॉलेज मिलेगा और आप उतना अच्छे तरीके से doctor की पढ़ाई कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि अगर आप नीट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो नीट के एग्ज़ाम के लिए 12 में आपको कितना नंबर होना चाहिए। अगर आप नीट का फॉर्म भरते हैं तो आपको जो है 12 में कम से कम 50% मार्क्स होना चाहिए और यह जो 50% मार्क्स है वो आपको प्रत्येक विषय में होना चाहिए, मतलब किसी भी विषय में 48% भी नहीं होना चाहिए। सो आपको ध्यान रखना है कि 12 के बोर्ड एग्जाम में कम से कम 50% जो है आपका अंक हर प्रत्येक विषय में जरूर हो। तो अब बात करते हैं कि जब आप फॉर्म भर देते हैं उसके बाद इसका एग्जाम कब होता है। इसका एग्जाम जो है लगभग आपके बोर्ड एग्जाम के आसपास ही होता है और उसी टाइम पे आपको देना होता है। जब आप ये एग्जाम दे देते हैं उसके बाद जब इस परीक्षा में आप पास हो जाते हैं और आपको अच्छा रैंक आता है, जो भी रैंक आता है उसी रैंक के हिसाब से आपको कॉलेज मिलता है। अगर आपका अच्छा रैंक आता है तो आपको अच्छा सरकारी कॉलेज मिल जाता है जिसमें फीस भी काफ़ी कम होता है।
अब बात करते हैं कितना फीस लगता है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आपको अच्छा मार्क्स लाना है, अगर आप अच्छा मार्क्स लेते हैं तो आपको जो है सरकारी कॉलेज में आराम से एडमिशन मिल जाएगा, जहाँ पे फीस जो है हाईएस्ट से हाईएस्ट जो है आपको पच्चीस हज़ार एनुअली लगता है। लेकिन वही अगर प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो वहाँ से वहाँ पे पाँच लाख से लेके लगभग तीस लाख या उससे ज़्यादा भी पर एनम, मतलब एक साल का फीस होता है, जो कि काफ़ी हाई होता है। इसीलिए मैं आपको कह रहा था कि अगर आप एक डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आपको जो है अच्छा तैयारी करना है ट्वेल्थ में और उसके बाद जो है नीट के एग्जाम में अच्छा मार्क्स लाना है। अब बात करते हैं कि जो mbbs का कोर्स होता है वो कितने साल का होता है। तो mbbs का जो कोर्स होता है उसमें साढ़े चार साल आपको थ्योरी पढ़ना होगा, मतलब साढ़े चार साल जो है आपका कॉलेज में आपका पढ़ाई होता है और उसके बाद जो है एक साल का इंटर्नशिप करना होगा। इंटर्नशिप का मतलब ये होता है कि आप डॉक्टर के साथ रहेंगे और सारा जो है वहाँ पे आपको प्रैक्टिकली सिखाया जाएगा कि किस तरीके से इलाज करना है, क्या दवा दिया जाता है, कैसे देखा जाता है, किस तरीके से कोई बीमारी पकड़ा जाता है, इन सबों का आपको प्रैक्टिकली वहाँ पे नॉलेज दिया जाता है। और उसके बाद जब आप एक साल का अपना इंटर्नशिप पूरा कर लेते हैं उसके बाद जो है आपको मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से आपको डॉक्टर का डिग्री दिए दिया जाता है। उसके बाद जो है आप एक डॉक्टर बन जाते हैं। अगर आप इन चीज़ों को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो हमारा Website है careermoka डॉट कॉम, वहाँ पे जाकर के आप सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। इसके लिए आप हमारे इस Website पे आ सकते हैं। जैसा आप देख सकते हैं कि career moka का यह Website है। Website का ये जो लिंक होगा ये लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहाँ से आप डायरेक्ट इस Website पे जा सकते हैं। इस Website पे मैंने सारा चीज़ें जो है डिटेल में बता रखा है। बहुत सारी चीज़ें मैं वीडियो में नहीं बता पाता हूँ, क्योंकि अगर सारी चीज़ें मैं वीडियो में बताने लगा तो काफ़ी ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा और आप भी नहीं देख सकते हैं। इसलिए अगर आपको डिटेल जानकारी चाहिए तो एक बार आप हमारे Website पे आकर के यहाँ पे पढ़ें। जो भी चीज़ें मैंने यहाँ पे बताया है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे भी शॉर्ट में लिखा हुआ है, तो आप पढ़ सकते हैं और डिटेल में नीचे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। चलिए, अब आपने ये जान लिया कि किस तरीके से एक डॉक्टर बनते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आप एक स्पेशलिस्ट बन सकते हैं। आप लोगों ने भी अपने आसपास में सुना होगा कि इसको जो है, जो कोई बीमार होता है उसको लोग कहते हैं कि इसको स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास ले जाओ। मतलब यह होता है कि जो उसको बीमारी है उस बीमारी के स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर है, जो कि सिर्फ उसी में मास्टर की डिग्री कर रखा है, उसके पास ले जाने के लिए कहा जाता है। तो आप किस तरीके से एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर बन सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। स्पेशलिस्ट डॉक्टर बनने स्पेशलिस्ट डॉक्टर बनने के लिए जब आप mbbs का कोर्स कर लेते हैं उसके बाद आप md कोर्स मतलब मास्टर डिग्री के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो आप mbbs का कोर्स करते हैं वह एक बैचलर डिग्री होता है। ये आपको ध्यान रखना है कि वह एक बैचलर डिग्री है। मास्टर की डिग्री तब आपको मिलता है जब आप md करते हैं या md करते हैं। अगर आप md MS करते हैं तो इसको जो है दोहरी डिग्री भी एक तरीके से कहा जाता है, इसमें दो डिग्री दिया जाता है। अगर आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे Website पे नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको जो है सारी चीज़ें लिखा हुआ मिल जाएगा। यह जो md का कोर्स होता है यह तीन साल का कोर्स होता है। मतलब जब आप mbbs कर लेते हैं उसके बाद जो है तीन साल और आपको लगाना होगा मास्टर का डिग्री लेने के लिए। जब आप ये कोर्स कर लेते हैं उसके बाद जो है आप एक स्पेशलिस्ट doctor बन जाते हैं, मतलब किसी एक बीमारी का आप स्पेशलिस्ट doctor बन जाते हैं। तो इस तरीके से जो है आप mbbs करने के बाद md में कोर्स कर करके आप एक स्पेशलिस्ट doctor बन सकते हैं। अब बात करते हैं कि किस तरीके से आप एक सुपर स्पेशलिस्ट doctor बन सकते हैं। अगर आप सुपर स्पेशलिस्ट doctor बनना चाहते हैं तो आपको जो है पहले mbbs करना होगा, फिर md करना होगा और उसके बाद जो है आपको डीएम करना होगा। जब आप डीएम का कोर्स कर लेते हैं, यह डीएम का कोर्स भी तीन साल का कोर्स होता है, उसके बाद जो है आप एक सुपर स्पेशलिस्ट doctor कहलाते हैं। तो इस तरीके से मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आप एक doctor, स्पेशलिस्ट doctor और सुपर स्पेशलिस्ट doctor बन सकते हैं। बाकी अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप हमारे Website पे आकर के यहाँ पे सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। जो आपके मन का सवाल है उन सारे सवालों को भी मैंने यहाँ पे दे रखा है, तो एक बार आप ज़रूर पढ़ें ताकि सारी चीज़ें जो है वो आपको समझ में आ जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। साथ ही हमारा Facebook पेज है जिसको लाइक करना मत भूलें, जिससे जानकारी है वो आपको Facebook मिले। और हमारा Website है careermoka dot com, जहाँ पे जाकर के आप सारी चीज़ें हिंदी में पढ़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।